हेई गाईज असलाम लेकुम इट्स मरियाम अदील एंड वेलकम बैक तो मैं चैनल काईज आज आपके साथ की इम्यून बूस्टिंग चाय या मिल्क शेयर कर रही हूं यह ना सरिफ आपके इम्यूनिटी को बढ़ाएगा साथ ही आपके जिद्धी फैट को कम करेगा यह यलो टी या मिल्क यानी हर्बल ड्रिंक आपकी क्रोनिक लंग कंडिशन जैसे एस्थिमा और पल्मिनरी और सिस्टिक फाइब्रोसिस होगारा ठीक करेगी म्यूकस जर्नेट नहीं होने देगी जिससे आपकी बॉड़ी और लंग सही से काम करेंगे यह चाहे oxygen consumption को regulate करेगी और organ function ठीक करेगी यह drink antibiotic है तो इसका regular use हर तरह के infection से हमें बचाएगा आजकल के virus से बचना हो या किसी भी दौर में किसी भी तरह के virus infection से या किसी भी disease से बचने के लिए हमारे immune system strong होना चाहिए immune system strong होने से हम किसी भी बिमारी infection या virus से बच सकते हैं और अगर किसी भी तरह का कोई भी infection या virus हम पे attack करता है तो हमारा immune system strong होने की वच्छा से हम इन बिमारियों से fight कर सकते हैं तो यह drink आप खुद भी लें और अपनी family के हर furt को दें तो आप लोग के लिए इतनी informative और useful हमेशा की तरह आज भी वीडियो लेकर आई हूँ तो एक like बनता ही है और अगर अब भी तक कोई भी वीडियो आपने मेरी share की हो या ना की हो लेकिन ये वीडियो जरूर share कीजिएगा क्योंकि आज इस time या इस virus से लड़ने के लिए हर किसी को इस drink की जरूरत है इस चाय को दोनों तरहां से बना सकते हैं यानि milk में भी और पानी में भी तो यहां मैं पहले आपको पानी में बना लेकर दिखा रही हूं तो उसके लिए मैंने ले लिया है एक मग में अगर drink बना रही हुँ है तो एक मग से थोड़ा सा ज्यादा मैंने इसमें पानी ले लिया है अब इसको अच्छा सा हम बॉयल देंगे ताकि जितने भी दार्चेनी यानि के सिनेमन के अंदर जो अरोमा या इसका जो बेनेफिट है वो अच्छी तरह से पानी में रिलीज हो जाए दार्चेनी यानि सिनेमन अंटी बैक्टेरियल होती है हमारी बॉडी में होने वाले फ्लू या कफ को ट्रीट करती है और ऑक्सिजन को सही तरह वर्क करने में हेल्प करती है उसके बाद यहां मैं ले रही हूँ एक अद्रच का पीस आप चाहें तो इसको स्लाइसिस में या किसी भी तरह से कार्ट सकते हैं मैं इसको पील आफ करके ग्रेटर की हेल्प लेके ग्रेट कर लूँगी अद्रच एंटी ऑक्सिदंट से रिच होती है और यह इम्यून सिस्टम को बूस्ट करने की ताकत रखती है और कोल, कफ, एंड फ्लू को हमसे दूर रखती है और अगर हो भी जाए तो इसको जल्दी छीक करने में बहुत हेल्प करती है अब यहां दारचीनी डाला हुआ जो पानी है हमारा अच्छी तरह से बॉइल हो चुका है दारचीनी ने अपना जितना भी इसमें जो अरोमा था या जितने बेनेफिट्स थे वो इस पानी में अच्छी सा इंफ्यूस कर दिये है यहां आप मैं यह अद्रच जो मैं आपको ग्रेट करके दिखाई थी वो मैं इसमें एड करी हूँ आपको यह दिखा देती हूँ एक टी स्पून के बराबर यह अद्रच है हल्दी यहां मैं ले रही हूँ साबुत हल्दी मैंने ली थी और उसको कूटने के बाद अच्छी तरह से ग्रेंडर में बारिक पाउडर कर लिया था आप चाहें तो किसी पंसार शॉप से लेकर उससे भी पिसवा सकते हैं और अगर आपके पास वो हल्दी नहीं तो आप घर की किचन की नॉर्मल हल्दी भी यूज़ कर सकते हैं क्योंकि इस टाइम हर चीज कोई भी चीज मिलना बहुत मुश्किल है तो हल्दी में इस मैं एट करूंगी 1 टी स्पून हल्दी एंटी इंफ्लिमेंटरी होती है एंटी बायोटिक होती है हल्दी में कर्क्यूमन होता है जो जिसम की सूजन या इंफ्लिमेशन को कम करता है अगर आप मैंसे किसी को थायराइट है तो थायराइट में जो सूजन हो जाती है उसको ठीक करता है ये थायराइट के हॉर्मोन्स को बैलन्स करने का काम भी करता है इस वीडियो को end तक सही से देखेगा ताके इस drink को बनाने का सही तरीका आप जान सकें अब हल्दी डालने के बाद हम एक से दो मिनट तक इसको खौलाएंगे यानि बॉयल देंगे ताके हल्दी भी अच्छा सा इंफ्यूज हो जाए और अपना करक्यूमन नाम का जो enzyme इसमें मौझूद है वो अच्छे से इस drink में पैलियूट हो जाए तो इसको एक से दो मिनट बॉयल देंगे और उसके बाद हम इसमें एट करेंगे काली मिर्च बैक पेपर यानि के साथ से आठ काली मिर्चों के दाने ले लिये हैं जो के naturally immune system को boost करती है काली मिर्च में पैपरीन नामी enzyme होता है जो हल्दी में मौझूद करक्यूमन को body में absorb करता है और ये आपके metabolism को भी fast करता है जिस से आपका वजन भी जल्दी कम होता है अब ये मेरे पास half tea spoon के बराबर यहां आच चुका है ये मैं हल्दी का जो मेरे पास चाय तयार हो रही है उसमें add कर दूँगी इसको add करने के बाद अच्छा सा mix देंगे एक मिनट और खौल आएंगे और अगर आप इसे पानी की जगा मिल्क में यानी दूद में बनाना चाहते हैं तो यही सब चीज़ा और इसी तरह से आपने सारी चीज़ें दूद में डालने के बाद इसको stoff पर रख देना है और इसको एक से दो खौल देना है अच्छे से और फाइफ मिनिट के लिए ढ तरहें जगर आज़ने के अगर डिएक आप जो जक सका हैं जगेकि सिरुआ तो उसको बनाते के बनाنت बनाने चाहते हैं चाहते हैं थाएफ मिनिट के नए प्युंगार के बना पाद इसको एड़नों पेलें तुक इजे के रिए कर टो शौन ऊफ़ पानी वाला यही इसको ह इसको मीचा करने के लिए आप इसमें शाहर डाल सकते हैं, या फिर आप इसमें ब्राउन शुगर का भी यूज कर सकते हैं. इस चाय को हर तरह के लोग ले सकते हैं ये डाबेटिक में बहुत ज्यादा हेलपफुल रहेगी अर्थराइट्स के पेशन्ट है तो उनके लिए भी ये बहुत ज्यादा हेलपफुल है थायराइड में ये चाय बहुत ज्यादा हेलपफुल है क्योंकि यह आपके thyroid के hormones को बनने में बहुत साथ helpful help करती है यह चाय PCOS वालों के लिए भी बहुत अच्छी है क्योंकि यह hormones को balance करके आपके depression को कम करती है इस चाया milk को pregnant women's भी ले सकती है even इसको post pregnancy में भी ले यह आपके लिए बहुत helpful रहेगी या फिर अगर आप nursing mother हैं तब भी इसे ले सकती है arthritis के patient इसको लें उनके joint pain में भी बहुत relief मिलेगा cuff है flu है किसी भी तरह की कोई भी infection है उसमें यह जरूर ले और साथ यह जो आजकल virus का जो यह problem आई हुई है इसमें आपकी बहुत help करेगा आपकी immune system को boost करेगा और किसी भी तरह के infection और virus से आपको बचने में help करेगा तो उम्मीद करती हूँ guys आज की video हर दफा की तरह आपको पसंद आई होगी यह काफी informative और helpful video है और यह drink है इसको जरूर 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 अपनी हर family members में अपने friends में इसको जरूर share कीजिएगा ताकि हर को इससे फायदा उठा सके क्योंकि अभी हम सब को ही इस drink की या अपना immune system बढ़ाने की जरूरा थे अगर आप चाहें तो इसके अंदर lemon भी excuse कर सकते हैं क्योंकि वो भी vitamin C से rich होता है ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीएं गरम पानी पीएं अपने हाथों को ज़्यादा ज़्यादा वाश करें ताकि इस virus से आप बच सकें और steam लाजमी लें किसी भी तरह का infection आपको feel होता है अपने बॉड़ी में mucos को generate ना होने दें यानि कि जो बलगम आता है वो आपकी बॉड़ी में रहे ना इस चीज से आगाई दें तो घर पर ही रहें क्योंकि घर पर रहके ही हम अपने आपको और अपनी फैमली को प्रोटेक्ट कर सकते हैं और मुझे भी अपनी दुआउं में याद रखें तो मिलती हैं आपसे एक और न्यू वीडियो में तब तक के लिए देजिए मुझे इजासत आला हाफिज